और वही क्या हाल चाल सबके, कैसे हो सब? फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करते हैं bigg Boss के बारे में। तो गाइस क्या Elvish Yadav एंड Manisha Rani ने एक दूसरे को किस किया bigg Boss शो में? मैं आपको आगे इसके बारे में बताऊंगा, लेकिन उससे पहले क्या Dhruv Rathee ने इस यूट्यूबर को ब्लॉक कर दिया ऑन यूट्यूब? सबको पता होगा Dhruv Rathee अपने लेटेस्ट वीडियो में Elvish Yadav का एक दो साल पुराना क्लिप दिखाए थे, जहां पे Elvish Yadav Salman Khan और उनके मूवीज को क्रिटिसाइज कर रहे थे और उस पर ध्रुव कहे कि पहले तो एल्विश Salman Khan का बुराई करता है और अब शो में जाके सलमान भाई बोल रहा है। तो इसी के रिगार्डिंग एक यूट्यूबर है Mrinmoy reacts, वो उनके वीडियो के नीचे comment किए थे, एक समय पे आपने बहुत कुछ बोला था सर सिद्धार्थ यादव की तरह, बाकी जय Shri Ram. But looks like Dhruv Rathee ने इनके comment को डिलीट कर दिया और ब्लॉक कर दिया। जी हाँ, यूट्यूब में एक ऑप्शन आता है ब्लॉक करके, जिसके बाद वो अपने कम्युनिटी टैब पे ये पोस्ट किए, Dhruv Rathee भाई सच बोलूंगा तो क्या मेरा comment हाइड कर दोगे, क्योंकि आपको भी पता है जनाब की वेरीफाइड अकाउंट से comment टॉप में शो करेगा। कोई बात नहीं, इस रिगार्डिंग एक वीडियो भी अपलोड किया, अब देखिए।
भाई तू ये दोगले Dhruv Rathee को आज एक्सपोज कर। इसने अपने नए वीडियो में bigg Boss को एक्सपोज किया और उसके comment पे जाकर मैंने इसको एक्सपोज कर दिया तो इसने मेरा comment ही उड़ा दिया। देख छोटे, आज मैं इस दोगले को एक्सपोज करके रहूंगा। पहला, Dhruv Rathee अपनी वीडियो में बोलता है कि Elvish Yadav ने आज से कुछ साल पहले Salman Khan को रोस्ट करा था और वो आज खुद Salman Khan के शो में है, तो कितना बड़ा दोगला है। तो बेटा वैसे तो तुमने भी आम आदमी पार्टी के लिए बढ़ चढ़ के बहुत कुछ बोला था सालों पहले, लेकिन आज तुम कुछ और बोलते हो क्योंकि तुमको फंडिंग मिलना बंद हो चुकी है, तो वैसे तो तुम भी दोगले हो। और सबसे घटिया बेटा ये सिद्धार्थ यादव, सिद्धार्थ यादव क्या है?
सिद्धार्थ यादव, इसने एक यूट्यूब वीडियो बनाया था जिस।
जब तुझे भी पता है कि उसका नाम Elvish Yadav है और उसके नाम के पीछे उसके भाई की कहानी है जो अब इस दुनिया में नहीं है, तो बार बार क्यों मजे लेता है सिद्धार्थ यादव बोलकर?
अभी Elvish Yadav का बात चले रहा है तो उनके फ्रेंड कटारिया, उनका एक पॉडकास्ट आया बीयू के साथ, एंड वहां पे उन्होंने रिवील किया कि जब bigg Boss का ये वाला सीजन स्टार्ट हुआ था तो Elvish Yadav को स्टार्टिंग में ही ऑफर मिला था, लेकिन वो क्यों उस वक्त नहीं गए एंड वाइल्ड कार्ड में गए। ऑल्सो उन्होंने ये भी बताया कि शो में जाने से पहले उनके बहुत सारे टाइप के टेस्ट हुए थे। जी हाँ, bigg Boss के जो डॉक्टर वाली टीम थी उन्होंने Elvish Yadav को कहा था कि आप रात के बाद से कुछ भी मत खाइएगा, लेकिन Elvish Yadav ने क्या किया आप खुद देखिए।
भाई मुझे ये बताओ कि वाइल्ड कार्ड एंट्री ही क्यों ली?
भाई उसने जैसे अपने व्लॉग में बोला था, हमने कुछ जाना तो स्टार्टिंग में था, हम पे आया था इनका कॉल वॉल, तो उस टाइम भी फिर अपने को थोड़े पर्सनल पर्सनल काम पड़ गए थे और एक दो काम अड़ गए थे बीच में जो मोर इंपॉर्टेंट थे, तो हमने उस टाइम फिर वो ड्रॉप कर दिया था। तो फिर बाद में इनका खुद ही कॉल आया कि सर ऐसे ऐसे वाइल्ड कार्ड का सीन है, तो हम बीच में पब्लिक को बहाना मार के कि मूवी का शूट पे जा रहे हैं, आशिकी 420 का शूट करने बॉम्बे। तो उस टाइम उससे उनसे उन लोगों से आई, उन लोगों के साथ ही मीटिंग थी। मतलब हम लोग है ना सुबह 5 बजे पहुँचे वहाँ पे, और फिर अगले दिन टेस्ट वेस्ट थे सारे सारे।
वो टेस्ट किस लिए थे, क्या थे वो, थोड़ा बताओ ना।
भाई मेडिकल होता है हर एक शो से पहले ना, कि आदमी के कुछ बीमारी बीमारी ना आए, वो इंजेक्शन्स वगैरह देते हैं, डीबीटी वगैरह के, टेटनस वगैरह के। कहते कि एल्विश को बोल देना कि रात को 10 बजे खाने के बाद सुबह तक ना खाए कुछ। मैं क्यों? कह रही वो टेस्ट खाली पेट होता। यो रात यो पागल हो गया तो खाया भाई इसने, एयरपोर्ट लाउंज बैठ के करा इडली खाने का जी कर रहा।
भाई तो हमारा भुक्का मर गया होगा। <laughs>
बजे की थी तो 3 बजे तो इडली खा रहा था ये।
अब बात कर लेते हैं bigg Boss के कुछ अपडेट्स के बारे में। तो आज की लाइव फीड में फुकरा इंसान एंड बेबी का साथ में बैठे रहते हैं एंड बेबी का फिर से फुकरा इंसान का हैंड रीडिंग कर रही थी। तो वो फुकरा इंसान को कहती है तेरी तीस बत्तीस में शादी होगी और सात साल बाद अफेयर हो जाएगा। जिसे फुकरा इंसान कहते हैं हाँ यार तेरी ये बात तो सही है, मैं तीस साल में सच में शादी कर लूंगा। एंड आपको पता होगा अभी फुकरा इंसान छब्बीस साल के हैं, यानी कि भाई वो चार साल बाद शादी करने वाले हैं। ऑल्सो कल फुकरा इंसान एंड पूजा भट्ट के बीच में फिर से आर्ग्यूमेंट हो गया था। तो सीन क्या हुआ, अभिषेक एंड बेबी का मस्ती कर रहे थे, वो लोग जोर जोर से बात करके हंस रहे थे। एंड तभी वहां पे पूजा भट्ट आती है एंड उनको बोलती है कि अगर आपको इतना ही जोर से बात करना है तो बाहर जाके बात करो। तो जब अभिषेक आशिका एंड मनीषा के साथ बैठे होते हैं, वो कहते हैं मैं बेबेका से मजाक कर रहा था। तो पूजा बोलती है कि आपको जो करना है बाहर करो, यहाँ ना करो। मैंने बोला मैं यहाँ काम कर रहा हूँ, अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप दूसरा प्लेस ढूंढ लो। मुझे लगता है पूजा दीदी सड़ गई है मेरे से। जिसपे मनीषा कहती है तुझसे सड़ गई है एंड मेरे से जल गई है। ठीक इसी के बाद पूजा भट्ट एंड आशिका के बीच में भी एक आर्ग्यूमेंट हो जाता है। तो आशिका का ड्यूटी था झाड़ू लगाना एंड कल वो झाड़ू लगाना भूल जाती है। तो पूजा आशिका को जाके बोलती है आपने अभी तक झाड़ू क्यों नहीं लगाया। तो आशिका कहती है कल ही मैंने किसी के बिना बोले झाड़ू मार दिया, आज एक दिन भूल गई तो इतना बड़ा इशू। पूजा कहती है ड्यूटी नहीं आपके बिहेवियर की बात कर रही हूँ। आशिका कहती है मैम इसमें बिहेवियर कहाँ से आ गया। पता नहीं गाइस आपने नोटिस किया हो या फिर नहीं, लेकिन भाई मैंने तो किया कि जब से पूजा भट्ट थोड़ी देर के लिए बिग बॉस घर से बाहर आए थे वो मेडिकल रीजन की वजह से, तो उसके बाद से वो कुछ ज्यादा ही बॉसी बिहेव कर रही है, वो सबको डांट रही है, ऑर्डर टाइप दे रही है, पता नहीं क्यों। ऑल्सो इसके पहले मॉर्निंग में बेबिका एंड जिया साथ में बैठे होते हैं एंड वो लोग बात करते हैं फुकरा इंसान, Elvish Yadav, मनीषा रानी एंड आशिका के बारे में। बेबिका कहती है कि तेरे को पता है ये चारों हमेशा साथ में क्यों बैठते हैं। जिया कहती है क्यों, क्योंकि इन लोगों का फैन बेस बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। अगर फुकरा हमेशा एल्विश के साथ बैठेगा तो वो दोनों के फैन बेस एक दूसरे को सपोर्ट करेंगे। ऑल्सो बेबिका ये भी कहती है कि ये दोनों कभी भी एक दूसरे के अगेंस्ट में नहीं जाएंगे, क्योंकि अगर ऐसा होता है तो बाहर की कम्युनिटी में इनकी बदनामी हो जाएगी। तो जिया कहती है तो हाँ होना अगेंस्ट, इसका मतलब आप रियल नहीं रह रहे हो इस शो में। जिया ये भी कहती है कि एल्विश कभी कभी इतना गलत काम करता है लेकिन अभिषेक उसको कभी नहीं टोकता और उसका साथ ही नहीं छोड़ता। अरे जिया दीदी, एल्विश जितना ही गलत काम क्यों ना कर ले, लेकिन कम से कम उन्होंने किसी को पानी पिलाते वक्त साबुन तो नहीं मिलाया उसमें। अब गाइस बात कर लेते हैं मनीषा एंड एल्विश के किस वाले मोमेंट पे। तो गाइस आप सभी को पता होगा कि एक दिन पहले के लाइव फीड में मनीषा Elvish Yadav को प्रपोज करती हैं और जब एल्विश उनको ये कहते हैं कि आपकी जो भी फीलिंग्स है मैं उसकी रिस्पेक्ट करता हूं, लेकिन आप उस फीलिंग्स को अपने पास ही रखो क्योंकि ऑलरेडी मेरा कोई बाहर वेट कर रहा है। तो उसके बाद मनीषा ये बोल देती है कि अरे मैं तो मजाक कर रही थी। लेकिन आज के लाइव फीड में एक भयंकर चीज हो गया। तो रात के दो या फिर तीन बजे जब एल्विश अपने बेड पे सो रहे थे, मनीषा उनके बेड पे जाती है। पहले वो एल्विश के कान में टच करती है, जिससे एल्विश एकदम डर जाते हैं और अचानक से उठते हैं। एल्विश उनसे पूछते हैं क्या हो गया। मनीषा कहती है हमको चुम्मा चाहिए। एल्विश हंस के कहते हैं पागल हो गई है क्या। और फिर वो अपना मुंह आगे बढ़ाती हैं एल्विश की तरफ। वो कहती हैं आज तो हम आपको किस करके ही रहेंगे या फिर आप हमको करिए। लेकिन आपको बता दूं Elvish Yadav एकदम अपने सख्त लौंडा निकले, उन्होंने साफ मना कर दिया और अपने चेहरा को ढक के सो गए चादर से। बात यहीं पे खत्म नहीं होती है। जैसे कि मैंने आपको बताया मनीषा हंस के बात कर रही थी, तो जैड बहुत ही ज्यादा गुस्सा हो गए मनीषा रानी के ऊपर। जैड उनको इंग्लिश में कहते हैं, मैं आपको हिंदी में ट्रांसलेट करके बोलता हूँ। जैड कहे तुम में सेंस नहीं है क्या, इतनी रात हो रही है, इतनी रात में कोई जोर से बात करता है क्या, हंसता है क्या, हम जोर से बात नहीं कर रहे थे, हमारा एक चीज छूट गया था वो लेने आए थे। तो जैड कहते हैं झूठ मत बोलो, तुम बैठ के हंस रही हो, जोर से बात कर रही हो, ये एक डिसरिस्पेक्ट है। जिसके बाद मनीषा वहां से चली जाती है। तो चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर मोर अपडेट्स। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।